हेलो फ्रेंड्स, मैं Pankaj, welcome to crazy GK trick. तो फ्रेंड्स देखिए, ज्योग्राफी की एमसीक्यू सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में हम भारत के भौतिक स्वरूप को स्टार्ट करेंगे और इसके सबसे पहले टॉपिक भारत के प्रमुख पर्वत और पठार को देखिए एमसीक्यूज के माध्यम से डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है फ्रेंड्स, इसीलिए इस वीडियो को आप ध्यान से एंड तक देखिएगा। और अगर आपको इस टॉपिक की पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर जाकर इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, भारत में हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है फ्रेंड्स, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी तो वैसे के टू है जो कि पीओके में स्थित है, लेकिन देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन में पीओके नहीं दिया गया है, तो भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी फ्रेंड्स कंचनजंगा है जो कि भारत के सिक्किम राज्य में स्थित है। तो क्योंकि ऑप्शन में के टू नहीं दिया गया है तो अब भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी हो जाएगी? कंचनजंगा। किस हिमालय चोटी को सागर माथा कहते हैं? तो देखिए माउंट एवरेस्ट जो है वो हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है और ये नेपाल देश में स्थित है। नेपाल में देखिए माउंट एवरेस्ट को सागर माथा के नाम से जाना जाता है। आंसर सी। पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों का सम्मिलन स्थल है। तो भारत के दक्षिण में देखिए पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट को मिलाने वाली पर्वतमाला नीलगिरी पहाड़ी के नाम से जानी जाती है। आंसर बी यहां पर सही हो जाएगा। नीलगिरी पहाड़ियों की बात करें तो ये भारत के कर्नाटक और तमिलनाडु राज्यों में फैली हुई है और इसकी सबसे ऊंची चोटी डोडा बेट्टा के नाम से जानी जाती है। कौन सी पर्वतमाला है ये? नीलगिरी पर्वतमाला। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए तथा सूचियों को नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। तो देखिए यहाँ पर दो सूचियां दी गई है फ्रेंड्स, एक में शिखर है और उस शिखर के पर्वत का दूसरी सूची में नाम दिया गया है। तो देखिए पहली सूची में ए ऑप्शन है अनाईमुड़ी की पहाड़ी, जो शिखर है ये किस पर्वत श्रेणी पर है? तो देखिए अनाईमुड़ी अन्नामलाई पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है, तो ए का तो देखिए हमारे पास फोर हो जाएगा। दोदा बेट्टा की बात करें तो ये नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है, तो बी का हो जाएगा फ्रेंड्स वन। धूपगढ़ देखिए मध्य प्रदेश में सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी है, तो सी का हो जाएगा टू। और गुरु शिखर राजस्थान में अरावली की सबसे ऊंची चोटी है, तो डी का हो जाएगा थ्री। अब ये क्रम देख लीजिए कि किस ऑप्शन में दिया गया है। तो यहां पर देखिए ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अनाईमुड़ी अन्नामलाई की पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी है, दोदो बेट्टा नीलगिरी की, धूपगढ़ सतपुड़ा की और गुरु शिखर अरावली की सबसे ऊंची चोटी है।
आगे देखिए, सतलज एवं काली नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? तो देखिए, भारत के उत्तर पूर्व में सतलज और काली नदियों के मध्य का जो क्षेत्र है कुमायूं हिमालय के नाम से जाना जाता है। Answer B. कॉर्डेमम पहाड़ी कहाँ अवस्थित है? तो भारत में कॉर्डेमम पहाड़ी की अगर बात की जाए तो ये केरल राज्य में स्थित है फ्रेंड्स, केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो फ्रेंड्स देखिए, भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी गॉडविन ऑस्टिन के नाम से जानी जाती है। इसे देखिए के टू के नाम से भी जाना जाता है। इसकी अगर टोटल ऊंचाई की बात करें तो 8611 मीटर ऊंची है गॉडविन ऑस्टिन, जो कि देखिए वर्तमान में पीओके में स्थित है। अब क्योंकि पीओके हमारा अंग है फ्रेंड्स, इसीलिए भारत की सबसे ऊंची चोटी गॉडविन ऑस्टिन है। Answer A. Okay, यहां तक कि देखिए सभी क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स आप सभी के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। देखिए Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर अब आप सभी के लिए मंथली करंट अफेयर्स की देखिए ई बुक अवेलेबल हो गई है, जहां पर जाकर आप इस मंथली करंट अफेयर्स की ई बुक को अटेंड कर सकते हैं और हमारे साथ गवर्नमेंट जॉब की तैयारी सुनिश्चित कर सकते हैं। तो आप बिना देर किए इस मंथली करंट अफेयर्स की ई बुक को ज्वाइन कर लीजिए। आगे आ जाइए फ्रेंड्स, क्वेश्चन देखिए, एडमंड हिलेरी तथा तेंजिंग नोर्गे द्वारा विश्व की सर्वोच्च पर्वत चोटी माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले किस वर्ष विजय प्राप्त की गई थी? तो देखिए एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे जो है, इन्होंने सबसे पहली बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की थी 1953 में। 1953 में इन दोनों ने देखिए सफलतापूर्वक माउंट एवरेस्ट की चोटी तक चढ़ाई की थी। तो आंसर बी। गुरु शिखर निम्नलिखित पर्वत श्रृंखलाओं में से किसका सर्वोच्च शिखर है? वेरी इंपॉर्टेंट, अभी हमने देखिए इस क्वेश्चन पर डिस्कस किया था जब हमने जोड़ी बनाओ को पढ़ा था। तो गुरु शिखर के बारे में आप सभी को पता चल गया होगा कि यह अरावली पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है, जो कि भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है। गारो खासी जयंतिया पहाड़ियां किस राज्य में स्थित है? ये देखिए, ये तीनों ही पहाड़ियां फ्रेंड्स भारत के मेघालय राज्य में स्थित है। Answer A. Jammu Kashmir में स्थित निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों का पूर्व से पश्चिम की ओर क्रम होगा। तो देखिए पूर्व से पश्चिम की ओर जम्मू कश्मीर राज्य में क्रम पूछा गया है। तो जम्मू कश्मीर राज्य में सबसे पूर्व में देखिए काराकोरम श्रेणी है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा थ्री का। उसके बाद देखिए अगर हम पूर्व से पश्चिम की ओर आगे बढ़ते हैं तो सेकेंड है लद्दाख श्रेणी, तो ऑप्शन हो जाएगा फोर। इसके बाद तीसरे नंबर पर है जास्कर श्रेणी, तो ऑप्शन हो जाएगा वन। और पीर पंजाल श्रेणी जम्मू कश्मीर के सबसे पश्चिम में स्थित है, तो फिर ऑप्शन हो जाएगा टू।
तो आंसर सी यहाँ पर सही हो जाएगा फ्रेंड्स। लेकिन यहाँ पर याद रखिएगा कि अब जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों एक दूसरे से अलग हो चुके हैं। ये जो क्वेश्चन पूछा गया है ये तब पूछा गया था जब दोनों राज्य सम्मिलित रूप से केवल एक राज्य थे। ऐसी सिचुएशन के अकॉर्डिंग ये आंसर हमारा सी यहाँ पर सही हो जाएगा। भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? तो इन चार पर्वत श्रेणियों में फ्रेंड्स सबसे आखिरी में देखिए हिमालय पर्वत श्रेणी का निर्माण हुआ था, इसीलिए चारों श्रेणियों में हिमालय पर्वत श्रेणी सबसे नई है। प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी कौन सी है? तो देखिए प्रायद्वीपीय भारत या फिर दक्षिण भारत की अगर बात की जाए तो दक्षिण भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी अनाईमुड़ी की पर्वत चोटी है, जो कि अन्नामलाई की पहाड़ियों पर स्थित है। अन्नामलाई की पहाड़ियां भारत के तमिलनाडु और केरल राज्य में फैली हुई है। तो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुड़ी की चोटी है। Answer A. इसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है? तो देखिए जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया था, जब के टू ऑप्शन में ना हो तो भारत की सबसे ऊंची चोटी या भारत की दूसरी ऊंची चोटी कंचनजंगा है। आंसर डी। नंदा देवी चोटी किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो नंदा देवी जो कि हिमालय पर्वतमाला पर स्थित है फ्रेंड्स, ये भारत के उत्तराखंड राज्य में देखने को मिलती है, उत्तराखंड। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। तो देखिए यहाँ पर तीन प्रकार की फ्रेंड्स पहाड़ियां दी गई है और हमें भारत में इसका उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम मिलाना है। तो देखिए भारत के सबसे उत्तर में शिवालिक की पहाड़ियां है जो कि हिमालय पर्वतमाला का सबसे दक्षिणी हिस्सा है। यह तो हमें समझ में आ गया कि शिवालिक की जो पहाड़ियां है वो हिमालय का सबसे दक्षिणी हिस्सा है। तो पहले नंबर पर देखिए उत्तर से दक्षिण की ओर जाते वक्त शिवालिक की पहाड़ियां पहले नंबर पर आ जाएगी। इसके बाद देखिए सतपुड़ा पर्वतमाला मध्य प्रदेश राज्य के दक्षिण में फैली हुई है, तो दूसरे नंबर पर तीसरी पर्वतमाला आ जाएगी सतपुड़ा, तो ये तीसरा नंबर हो जाएगा। फिर सह्याद्री की बात की जाए तो ये भारत के महाराष्ट्र राज्य में फैली हुई है, तो फिर आ जाएगा दूसरा। तो उत्तर से दक्षिण की ओर एक तीन दो ये सही क्रम होगा और ये जो क्रम है वो सी ऑप्शन पर दिया गया है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन है? अंडमान निकोबार द्वीप की देखिए सबसे ऊंची चोटी सेडल पीक है फ्रेंड्स, आंसर ए। इसके बाद देखिए कोडाईकनाल किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? तो ये चोटी पालनी पर्वतमाला पर स्थित है।
Answer A. छोटा नागपुर के पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। छोटा नागपुर का पठार भारत के झारखंड राज्य में फैला हुआ है और इस पठार की सबसे ऊंची चोटी पारसनाथ के नाम से जानी जाती है। Answer C. मध्य भारत में स्थित पहाड़ियों का पश्चिम से पूर्व निम्नलिखित में से कौन सा एक सही क्रम है? तो देखिए इस क्वेश्चन के आंसर की अगर हम बात करें तो इसका सही आंसर फ्रेंड्स बी है। देखिए सतपुड़ा, महादेव और मैकाल जो है वो सतपुड़ा पर्वतमाला के ही हिस्से हैं। इसमें सतपुड़ा देखिए मध्य प्रदेश के पश्चिम से शुरू होती है, महादेव सतपुड़ा का मध्य हिस्सा है और मैकाल जो है सतपुड़ा का पूर्वी हिस्सा है। तो देखिए पश्चिम से पूर्व की ओर पूछी गई है तो सबसे पहले है हमारे पास सतपुड़ा शुरुआत में, महादेव मध्य हिस्सा और मैकाल इसका पूर्वी हिस्सा। अब मध्य प्रदेश खत्म होता है और भारत के इस क्षेत्र में आता है देखिए झारखंड, और झारखंड में छोटा नागपुर का पठार है। तो इस प्रकार देखिए पश्चिम से पूर्व की ओर सतपुड़ा, महादेव, मैकाल और छोटा नागपुर का क्षेत्र। Answer B. देखिए फ्रेंड्स, Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर अब आप सभी के लिए ये सभी कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, जिसमें देखिए advance maths, M P G K, computer online course, English और रीजनिंग के फुल डिटेल्ड कोर्स अवेलेबल हैं, जहां पर देखिए सभी सब्जेक्ट को बहुत ही ब्रीफली आपके लिए समझाया गया है। तो बिना देर किए आप इन सभी कोर्सेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर? उम्मीद करता हूं आपको ये नोटिफिकेशन अच्छा लगा होगा। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य में स्थित है। तो नर्मदा देखिए सतपुड़ा पर्वतमाला के उत्तर में मध्य प्रदेश राज्य में बहती है और ताप्ती सतपुड़ा पर्वतमाला के दक्षिण में बहती है। तो नर्मदा और ताप्ती के मध्य में मध्य प्रदेश में सतपुड़ा की पहाड़ियां फैली हुई है। Answer B. दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट का नेपाल में एक लोकप्रिय नाम क्या है? तो इस क्वेश्चन पर हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं फ्रेंड्स। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है, सागर माथा। आगे देखिए, केटू के बाद भारत में निम्नलिखित में से कौन दूसरा सर्वोच्च पर्वत शिखर है? तो केटू के बाद दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कंचनजंगा है फ्रेंड्स, जो कि भारत के सिक्किम राज्य में स्थित है। Answer C. Himalaya पर्वत श्रेणी निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? तो देखिए इन चारों राज्य में से उत्तराखंड, सिक्किम और हिमाचल प्रदेश राज्य में हिमालय पर्वत श्रेणी का विस्तार है, लेकिन देखिए ये पर्वत श्रेणी उत्तर प्रदेश राज्य में देखने को नहीं मिलती। उत्तर प्रदेश राज्य। निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? विश्व की देखिए सबसे पुरानी पर्वतमाला अरावली पर्वतमाला है, जो कि राजस्थान राज्य में स्थित है।
अरावली पर्वत श्रेणियां किस राज्य में स्थित है? जस्ट अभी हमने डिस्कस किया है, ये भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है। तो आंसर ए यहां पर सही हो जाएगा। अरावली पर्वतमाला भारत के राजस्थान राज्य में फैली हुई है, जिसकी सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर के नाम से जानी जाती है। ओके, आगे आ जाइए। साल्टोरा पर्वतमाला कहां पर स्थित है? तो देखिए, साल्टोरा जो पर्वत श्रेणी है फ्रेंड्स, ये काराकोरम पर्वतमाला के एक अंग के रूप में देखने को मिलती है और ये पीओके में स्थित है। कौन सी है ये? साल्टोरा पर्वतमाला। धूपगढ़ चोटी स्थित है। धूपगढ़ की अगर बात की जाए फ्रेंड्स, तो ये मध्य प्रदेश में सतपुड़ा पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है। और इसके अलावा देखिए, यही चोटी मध्य प्रदेश की भी सबसे ऊंची चोटी है। किस पर्वत श्रेणी में है? सतपुड़ा पर्वत श्रेणी में। और अगर पूछा जाए किस राज्य में है, तो मध्य प्रदेश राज्य में। शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ है। देखिए, हिमालय की सबसे दक्षिण श्रेणी जो चौथी श्रेणी है, शिवालिक श्रेणी के नाम से जानी जाती है, जो कि सेनोजोइक काल में निर्मित हुई थी। Answer D. आगे देखिए, कौन सी पर्वत श्रेणी भारत में स्थित है? तो इन चार में से फ्रेंड्स, पीर पंजाल श्रेणी जो है, जो कि हिमालय पर्वतमाला का हिस्सा है, भारत में फैला हुआ है। Answer D. भारत में निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक राज्य में फैली हुई है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। इन चारों में से देखिए, अरावली पर्वत श्रेणी एक ऐसी श्रेणी है जो कि केवल एक राज्य राजस्थान में फैली हुई है। Answer A. Next question देखिए, नल्ला मल्ला की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित है? तो ये जो पहाड़ियां है जिन्हें नल्ला मल्ला के नाम से जाना जाता है, पूर्वी घाट पर देखिए आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। Answer C. ओके, इसके बाद सबसे लास्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं फ्रेंड्स। सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, नागा, खासी और गारो पहाड़ियां स्थित है। तो ये तीनों ही पहाड़ियां फ्रेंड्स पूर्वांचल पर्वतमाला में स्थित है, जो कि देखिए भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में हिमालय पर्वत श्रेणी का ही विस्तार है। तो हिमालय पर्वत श्रेणी का पूर्वी भाग, जिसे पूर्वांचल पर्वतमाला के नाम से जाना जाता है, इन तीनों के ही भाग के रूप में नागा, खासी और गारो पहाड़ियां देखने को मिलती है, जिनका अधिकतर विस्तार भारत के मेघालय राज्य में है। तो आंसर ए यहां पर सही हो जाएगा। क्लियर? तो फ्रेंड्स, I hope आपको भारत के पर्वत और पठार से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज यहाँ पर बताए गए हैं वो बहुत ही अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो एक बार फिर से आप इस वीडियो को रिवाइज करके देख लीजिएगा, ताकि एग्जाम में हमारा यहाँ से एक भी क्वेश्चन गलत ना हो। नेक्स्ट वीडियो में देखिए हम भारत के दर्रों को डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।